Hello everyone, welcome to origin आज की इस class में हम स्थार्ट करने वाले हमारे class 12 के poetry section का first chapter जिसका नाम है my mother at 66 जिसके writer है कमला दास तो आज हम अपना poetry section इस्थार्ट करेंगे and हम poetry की line by line summary इस chapter में देखेंगे line to line हम इस poetry को समझेंगे and then कुछ questions attempt करेंगे and easily यह हमारा chapter जो है जो हमारे poems जो है वो भी जैसे हमारे हमने prose complete किया उसी तरिके से poems ही हमारे complete हो जाएंगे ओके, सो अब हम स्थार्ट करते हैं हमारे इस chapter की summary इस poem की summary जिसका नाम है my mother at 66 So the poem goes like this driving from my parents home to Cochin last Friday morning I saw my mother beside me doze, open mouth, her face ashen like that of cops यह हमारे इस poem का पहला part है part wise हमने से divide किया है हम उसी इसके meaning को समझेंगे So यहाँ पर author के, जो हमारी writer है वो कहती है जो हमारे poet है वो कहते हैं कि जब वो अपने parents के home से अपने मम्मी पापा के घर से जो कहा था, coaching में last Friday इसका मतलब जो poet है वो last Friday अपने मम्मी पापा के घर गय थे, coaching वहाँ से जब वो वापस आ रहे थे वापस जब वो driving, कहां आ रहे थे वो airport जा रहे थे यह मैं आपको पहले से बता दिये रहता हूँ कि वो कहां जा रहे थे, airport जा रहे थे तो जब last author last Friday अपने मम्मी पापा के घर गये थे कोचिन और वहाँ से जब वो एयरपोर्ट से वापस आ रहे थे तो ओथर ने अपनी मम्मी की तरफ देखा जब वो गाड़ी चला रही थी तो उनकी मम्मी जो थी काफी डल उनका फेस था एंड उनके फेस पे कोई चमक नहीं थी यह हमें समझ आता है पहले इस पहले इस पार्ट से इस पोयम के अब हम next देखते हैं next जो पोयट है वो लिखते हैं and realized with pain that she was as old as she looked but soon put that thought away and looked out at young trees sprinting the merry children spilling out of their homes अब यहाँ पही क्या कहती ही जो हमारी पोयट है वो कि वो पेन से उनने यह realization हुआ कि अब उनकी मम्मी जो थी वो उतनी ही old है जितनी वो दिखती है means यह line यहाँ पर important है that she was as old as she looked means जितनी बुढ़ी वो दिख रही है उतनी बुढ़ी वो है भी यह author को realize वो काफी pain के साथ वो pain क्यों हुआ जो हमारे पोयट हो उनको वो हम आगे चल के पता चलेगा but जैसे यह नहीं यह thought आया वो अपना thought को away किया मतलब अपने thought को उन्हें दूर भगाया and वो अपने car के window के बाहर देखने लगे car के window के बाहर वो क्या देखते है young trees sprinting अब यहाँ पर जो young trees sprinting है इनका क्या मतलब है young means हुआ childhood young का मतलब यहाँ पर childhood से and trees का meaning क्या हुआ trees को यहाँ पर दिया गया है time के लिए and sprinting का मतलब हुआ fast means यहाँ पर यह कहना चाह रहे है कि जिस तरीके से young trees जब वो अब गाड़ी में वो बैठे थे तो गाड़ी उनकी fastly आगे जा रही है तो जो पेड़ है वो पीछे जा रहे है यह चीज़ हमें imagine करनी है कि जो कमला दास है वो अपना कार चला रहे है and उनके भगल में उनकी मम्मी बैठी है अब उनके mind में जब यह thought आया तो वो window के बाहर देखने लगे अब उनकी गाड़ी आगे जा रही है और जो पेड़ है वो पीछे जा रहे है तो यहाँपे पेड़ को ऐसा use किया गया है तेजी से जाते हुए वक्त की तरह means यहाँपे वो यह बताना चाहते है कि वक्त जो है वो कितनी तेजी से जाता है and then वो किस पर देखते है Mary children is spilling out of their homes अब children का यहाँ पर क्यों use किया गया है children को use किया गया है author अपना childhood याद करने के लिए means author इन बच्चों को देखके अपना childhood याद करते हैं जब वो छोटे थे और उनकी मम्मी जो थी वो young थी यह चीज़ हमें समझ आती है इस वाले पार्ट से नेक्स्ट अब हम देखते हैं हमारे पोयम का अगले जो लाइन से उन्हें but after the airport security check standing a few yards away I looked again at her when pale as a late winter's moon but अब जब author ने इन बच्चों को देखा जाते हुए पेड को देखा तो author के मन से वो जो poet है उनके दिमाग से यह जो pain था यह जो realization था यह जो डर उनके अंदर आया था अपनी मम्मी को देखके वो जो है वो दूर हो गया था but जैसे यह airport के security check airport में जाने के बाद checking होती है समानों की वो सब complete होने के बाद जब author जा रहे थे अपने plane की तरफ तो जब वापस उन्होंने मुड के अपनी मम्मी की तरफ देखा तो उन्होंने notice किया कि उनकी मम्मी का जो चहरा है वो काफी pale था means, pale means off white जिसे कहा जाता है जिसमें चमक ना हो, काफी dull face and as a late winter's moon अब late winter's moon यहाँ पे किसलिए use किया गया है जो जब थंड बहुत ज़ादा रहती ना तब चांद clearly दिखता नहीं क्यों नहीं दिखता? क्योंकि fog रहता है, धुन्द रहता है, कोहरा रहता है इस वज़े से चांद clearly दिखता नहीं, dull दिखता है काफी similarly यहाँ पे आथर की जो mother का face है उसे late winter के moon से compare किया गया है कि उसी तरीके से जो आथर की mother का चहरा है वो wrinkles से and dull color से काफी वो भर चुका है और उतना clearly अब वो नजर नहीं आ रहा है तो इस वाले line से हमें यह चीज़ समझाती है अब हम चलते हैं हमारी इस poem के last part में तो यहाँ पे poet क्या लिखते हैं जो poet है वो कहते हैं and felt that old familiar ache एक means यहाँ पे होता है pain एक means होता है pain अब pain उन्हें क्यों लगा बचपन का जो उनका डर था familiar ache means जाना पहचाना familiar means यहाँ पे क्या हो गया जाना पहचाना clear means अब जाना पहचाना मतलब क्या हुआ बचपन में भी जब author अपनी मम्मी से दूर जाते थे तब भी उन्हें यह डर रहता था अपनी मम्मी से दूर जाने का but अब उन्हें फिर से यह डर वापस आ गया है कि कहीं वो अपनी मम्मी से permanently दूर ना चले जाए my childhood sphere यहाँ पे उन्होंने रिखा है उनकी बचपन का जो डर था अब डर को यहाँ पे दो तरीके से represent किया गया है किन किन दो तरीके से एक तो proper जो डर है means अभी author उन्हें छोड़ के अपने घर जा रहे हैं तो एक तरीके से दूर होने का डर कि अब वो अपनी मम्मी से बहुत दिन बाद मिलेंगे यह तो यहाँ पे real में use किया गया है बट एक और इसका meaning यह निकलता है कि अपनी मम्मी से permanent बिच़डने का डर means अब उनका डर यह था कि क्या वो फिर से इनसे मिल पाएंगे या नहीं तो इस तरीके से दो तरीके से यहाँ पे इस डर को represent किया गया है next नमारा जो line है वो हम देखते हैं but all I said was see you soon अम्मा पर यह सब डर को वो अपने अंदर दबाते हुए अपने चेहरे पे एक smile लाते हुए सिर्फ इतना कहते हैं see you soon अम्मा and then क्या होता है all I did was smile and smile and smile and बस अपना सारा pain अपना सारा fear वो अपने अंदर दबाते हुए अपने smile के अंदर छुपाते हुए वो सिर्फ और सिर्फ smile करते हैं वहाँ से वो चले जाते हैं और हमारी poem जो है वो यहाँ पे end हो जाती है तो बहुत ही beautiful poem यहाँ पे लिखी गई है कमला दास के द्वारा अब हम एक बार फिर से rapidly इसको एक बार समझ लेते हैं पार्ट पार्ट की जबार हम सीधा एक साथ समझ लेते हैं उनका चहरा काफी डल था उनके चहरे पर wrinkles आ चुके थे बट अब उन्हें जो fear है उन्हों realization हुआ कि अब उनकी मम्मी उतनी बुड़ी हो चुकी है जितनी वो दिखाई देती है बट इस thought को अपने mind से हटाते हुए वो अपने खिड़की के बाहर देखते हैं खिड़की के बाहर वो देखते हैं कि पेड़ जो है वो तेजी से पीछे जा रहे हैं कुछ बच्चे खेल रहे हैं अपने घर से बाहर निकल के अब यहां तेजी से पीछे जाते हुए पेड़ रिप्रेजेंट करते हैं वक्त को जो बहुत ही तेजी से बीथ चुँगा है यदो जो बच्चे हैं वो represent करते अपनी मम्मी के क्योंकि वो पेड की तरफ देख रहे थे और बच्चों की तरफ देख रहे थे तो उनके माइंड से यह डर जो था वो हट गया था बट जब एयरपूर्ट की सिक्यारिटी चेक कंप्लीट हुई और वो आगे गया और फिर से पलट के अपनी मम्मी की तरफ देखा तो उन्हों ने लेट विंटर की मुन से कंपेर किया है बट अब वो जैसे यह सब देखते हैं तो उनका जो बच्चपन का डर था वो आप वापस आ जाता है यहाँ पर डर का दो मतलब है एक थोड़ा सा जुदाई का एक पर्मानेंटली अपनी मम्मी से दूर हो जाने का यह दो तरीके आपको क्लियरली समझ आया होगा एंड इस पोयम से कोई आपको डाउट अब नहीं बचा होगा कुछ questions हम देख लेती इस पोयम के एंड यह हमारा जो poetry का first chapter है वो complete हो जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से और अगर summary से related कुछ भी आपको डाउट होगा तो आप comment कर सकते है next हमारा question है हम पहले question की तरफ अपने देखते हैं what is the kind of pain and ache that the poet feels so कौन किस्ताइव का pain था अपनी मम्मी से दूर हो जाने का उनको pain था एक किस चीज़ का था एक तरीके से उनके अंदर डर आ गया था consider उनका childhood fear permanently दूर हो जाने का fear यह हमारे पहले question का answer clear next है why are the young trees described as sprinting the young trees are described as sprinting because they represent the time which passes very fastly और very quickly तो यहाँ पे जो young trees है वो represent करते हैं time को and sprinting इसलिए बता रहे हैं क्योंकि वो तेजी से पीछे जा रहे हैं यहाँ पी इसके दो reasons है एक कमलादास की कार जो है वो fastly आगे जा रहे है इसलिए जो पेढ़ वो पीछे जा रहे हैं बट अगर metaphorically हम यहाँ पे इसे देखे तो इसका मतलब यह होता है कि जो पेढ़ है वो time को represent कर रहे है and time जो है वो काफी तेजी से बीच चुका है इसका answer हम यहाँ पे अच्छे सी यह लिख सकते हैं next question है why has the poet brought in the image of the married children spilling out of their homes in the poem अब यहाँ पे क्या कहा गया है जो married children यहाँ पे represent करते हैं author के childhood को जो जब वो छोटे थे और उनकी मम्मी जो यंग थी and यह सारी चीज़े वो वहाँ पे याद करते हैं कि क्या क्या चीज़े उस वक्त वो करते थे इसी को हमें यहाँ पे बता देना है next हमारा question है why has the mother been compared to late winter's moon अब यह चीज मैंने आपको कई बार इस poem की समरी में explain कर दी तो यह वाला question आपके लिए क्या है homework है next question is what do the parting words of the poet and her smile signify तो poet का smile क्या signify करता है कि poet के अंदर feeling जो थी वो उसे अपनी smile के थुरू दबा रहे थे क्योंकि वो एक तरीके से अपने आपको भी और अपनी मम्मी को भी यह सांत्वना दे रहे थे एक तरीके से कि अब हमें मिलना है फिर से बट reality उन्हें भी पता थी कि शायद है यह हमारे इस question का answer होगा next question है having looked at her mother why does कमलादास look at the young children अपनी मम्मी को देखने के बाद वो young children की तरफ क्यों देखते हैं तो young children की तरफ वो क्यों देखते हैं अपने जो mind में जो fear आ रहा है जो thoughts आ रहे हैं उन्हें दूर भगाने के लिए okay forwarded to our next question what were कमलादास fear कमलादास का fear क्या क्या था और अब वो वापस क्यों आ गया तो कमलादास का fear था अपनी मम्मी से दूर हो जाने का उनसे फिर से नहीं मिल पाने का अब वो वापस क्यों आ गया क्योंकि जब वो कोचिन से अपने एयरपोट वापस जा रहे थे तो उन्होंने रास्ते में अपनी मम्मी का चेहरा देखा जो की काफी डल हो चुका था काफी बूढ़ी हो चुकी थी उनकी मम्मी पिछले ही पेच पे हमने इस question का answer जो है वो किया है next question in the last line of the poem my mother at 66 why does use the word smile repeatedly अब यह smile word को बार बार क्यों यूज किया गया है smile word को बार बार यूज इसलिए किया गया है क्योंकि poet दिखाना चाहते हैं कि वो अपने smile के पीछे छुपा रहे हैं अपने दर्द को इसलिए उन्होंने last line पे smile को बार बार यूज किया है next question the pain of separation is expressed both literally and metaphorically अब देखिए summary में मैंने इसे बहुत अच्छे से explain कि fear के कौन-कौन से दो meaning यहाँ पी यूज किये गया है same वही इसका answer होगा तो इसका भी answer आपको homework and homework आपको पता है कहां पे आप comment answer करने comment box में so यहाँ पे हमारा जो poem का section poem का first chapter था हमारा जो first poem था my mother at 66 वह अच्छे तरीके से complete हो जाता है and अब इसमें आपको extra चीज़े कुछ नहीं करनी है बस poem तो मैंने आपको यहाँ पर read करा दिया है and summary भी अच्छे से explain कर दिया and आपको इसका meaning क्या इस poem का वह अच्छे समझ आ गया होगा question के भी practice हमने कर ली है अब आपको wait करना है next video का and धीरे धीरे इसी तरीके से हम क्या करेंगे अपने English का syllabus complete कर लेंगे then हमको final revision exam time पे करना है अभी हमें सिर्फ समझना है and exam time पे इसको पढ़ना है clear मिलते हैं next video में till then goodbye thank you take care Jai Hind